बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलामों अलेकुम नाजरीन क्या हाले आपके उमीद आप सब बढ़ी आउंगे और खुशाल होंगे मेरा नाम है कुनाल तो वेलकम आपका हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है रियक्शन वाला कपन तो मैं के लाई कर रहा हूं जाते हैं तक इसी थोड़ा सा दिकत वाला होता है तो हमने एपिसोड तेज तक देख लिया था और लास एपिसोड में आमून से रिलेटेड ज़़ा था वो कि जो आमून थे जो प्रेजेंट में वो चले जाते हैं इस दुनिया से तो उनके बाद अब शयाद उनका बेटा है वो आमून देदी ज़़ा हो जाती है तो यहां तक हमने देख लिया था अब अब अपने देखना है एपिसोड 24 तो बिना टैम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं किस के लिए बानों जुलेखा के लिए गद्सरे फुतिफार के बानों मौतरम के लिए किस बानों के लिए जिसके पास नापो पहने सीशान उशुकत रहें नहीं वो खुसन जमाल क्या है यह हो गए उनका फिस का है खुद को इतनी भी सरजश मत करें आप हमेशा हमारे लिए बानों जुलेखा रहेंगी हर रोस पहले से भी ज्यादा अज आप ने चलती आज आमों ने होतब सौं की आखरी रसुमात अदा कि लिए जानती थी मगर क्या करती है हमत नहीं हो रही थी क्या फर्व पड़ता है चाहे वो कुई भी हो लेकिन आपको शेकर करनी चाहिए थी मिसरी के तमाम अश्रावस आदिया महा मौचूद थी मेरा तो पूरा वुजूद ही सुकवार है मज़ीद किसी और सो के मताम मिल नहीं अब कल की रसो माथ का क्या करेंगे जट ने ताज पुशी है किया उसमें बेशिकर नहीं करेंगे ऑप सिर्कत करने पर तो मजबूर हो लेकिन बिलकुल भी सजने सवरने और अश्रावसादियों से मिलने होसला नहीं combust में कर दो कर दो इनाफरत क्या आप नफरती थी मिस्सिर की बानुए अवल है हाँ और बहुरी खुर्बसूरत है अभी दो थोड़ी देख ले न ये देखो जुलेखा की हालत कैसे हो गई है हाँ प्रिखाम इसने अपने क्या हालत कर ले सुन्दा है कि आपुटब चारू खुदा आपुटब पर पिल्कुल भी ऐसा खाथ नहीं रखते हैं अगर ऐसा है तो पिस तरह राजी होंगे कि आज आप आपुटब के सर्पर ताज रखें यह तो एक रस्म है और कोई चारा नहीं हमेशे से ही कहीन आज़न और अजीज विस्री दोनों मिलकर फर्मरवा की रस्मे ताज पोशी अदा कर लें मुझे यकिन है कि आमून उतब चारून के खुमत में मिसर में नुमायत तब्सी रून होंगे उआमून और मावद एमून पदें तो लिए कभी रखें ते बात तो कि लिम उचिल पराद चारून कि लिए झाल स अर्णान पराद थाची रखें तो कि लिए जो थिए तो कि अए इन से अक्तून प्राद तो एमून पराद चारून आज रह ऑं तो कि अधिच्व एमून मुझे अपा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो शो Hmm इने नील मुक्द्स के खुदाओ एए मिश्ट के पोशीजा इस्रार औरमूज के खुदाओ एए आमून खुदाओं के खुदाओ एए वो जिसने फिरॉनों और फर्मार्वाओं को कुद्ट पर्ताकद और नील को रुवानी तकतस मिस्ट को अजमत और एराम मिस्ट को इसका काम बक्षा हमारे जमाँ फर्मर रवा वामूल होतब चाहरूम को तमाम फराइना की पुद्रत नीड मुकद्द की बारावरी मिस्ट की अजमत और तमाम एराम मिस्ट का इसकाम अता वर्मा और उन्हें उनके दुश्पनों और उनके हरीपों के मद्द मुकाबल किस से हितिहा और मिल्सानी और हिजास से लेकर शमार और सिल्थ तक की अखूमत अता पर्मा और तमाम खुड़ों को उनका मददगार करार दे स्सक्राइब बढ़ कुछों के से लेएlusive से लेकर प्र आता दो है झाल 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 आफरीन स्मूत तुमने इस घर की तामीर में वाकई बड़ी महरत से काम लिया है मैं पहले एक मैमार हुआ करता था मिसर में काफी इमारतें तयार कर चुका हैं हम सब भी तुमारी तरह हैं ऐसे दुनिया की तामीर में लगे रहते हैं चिसे बाद में छोड़ कर जाना पड़ता है एक एहम ख़वा है युजार्टी इनसानों के लिए दुनिया की एहम तरीन ख़वर मौत औ पना है क्या ऐसे नहीं है चाहिए फरमाया आपने आमून हुटब सुम जहान घर कूच कर गए और अब उनकी जगा आमून हुटब चार रम तक नशीन हुए है अभी अभी जब अश्यायफ और दोनों शुतरवा रहा था तो सिपाईयों से सुना है तक्त हुकूमत हमेशा काइम रहता है ये तक्त नशीन हैं जो तब्दीद होते रहते हैं एक रोज आमून हुटब अवल तो दूसरे रोज दून उससे अगले रोज सून और आज आमून हुटब चहारूं मैंने बच्पन में उन्हें देखा था उम्मीर है कि वो उन सबसे बैतर साबित होंगे सुन रहे हो इसमूट आमून हुटब सोम भी आज अपना घर बात छोड़ कर चल बसे क्वश्स कर दो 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 कि कि हूज है कि अग से प्रफिस कि जडेको कि अहली में है कि अजय का अवैर, को経रे के त humano कर रहे हैं कर दो कर रे कर दो बोड़ है झाल कि बाल, झाल, झाल, झाल. झाल झाल सपना था मतलब इतना क्या सपना मलग क्या कैसे बनाया क्या शूट किया अरका करूँ कौन हो इतनी रादगे क्या चाहते हो जनाब फार्मा रवाम आमों फोत अप्शारम की जानेब से आए हैं और जनाब आनखमाओं के लिए एक जरूरी पेखाम लाए है आप यही खेरिये मैं जनाब फार्मा रवामों को खबर करता हूँ खेरिये इतनी रादगे क्या कहा है फोदवन्दगार में सिर्फ आमों फोत अप्शारम ने खौब देखा है और आली जनाब आनखमाओं को अपने खौब की ताविर की खर्श से पस्त्र में तलब फर्माया है आप चलिए मैं अभी जनाब आखमाओं को मुतला करता हूँ अरकत करो आली जनाब अगर आपकी तवियत नासाज है तो मैं हौरम हौब से माज़त कर लेता हूँ क्या आपकी तवियत खराबी के बाइस आज कसर में हाज़र होने से खासर है ना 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 आज तक अपने खुदावन के गमाद की बजावरी में लमा भर की भी ताखी नहीं की है अपने फराइस के अंजाम दही में बिमारी को चबाज बना करको टाई बर अतना मुनासिब नहीं वैसे मामला क्या है मालूम नहीं और हमों कह रहे थे कोई आमकाम हो देख रहे हो आज ये रात को किस तरह हमारी नींड हराम की है क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि जना वाम उन्हों तब अपना खाथ सुभा मापुरों से ब्यान कर देते क्रिपुनी जा और चन मुद्बिनों को खबर करो और उन्हें हमारे पीछे पौरण रवाना करो सितात आली जनाब आली जनाब पूतिफार और काहिन आदम आम खमाहू चर्पे बारियाबी चाहते हैं अड़िड रवीड़ आदम आम खमाहता है आप पर भी दूरूद हो जनाब फर्मा रहा स्लामत रहें क्या हुआ उमीदे कोई नाकुछगवार हाथ सा पेश नहीं आया होगा मैंने एक अजीब खाब दिखा शायद बेहतर हो शायद ना हो और मुम्किल है कोई तावीर ही नहा हो उसकी खाब फर्मा रहा की तावीर सरसर खेर और नीगी पर मफ़दी है मैंने माबिरों को बलवाया है आते ही होंगे जो कुछ भी है उसना मुझे परेशान कर दिया है बिनरूस तुम्हारे खाब की तावीर कुछ यूँ है कि आज से तीन दिन बाद तुम अपने साबका ओधे पर बहाल कर दे जाओगे बिनरूस जी जी आरी जनाव क्या तुम हमारे शरागदार नहीं हो क्यों नहीं जनाव क्यों नहीं अलबता तुम आपो बीस तीन दिन बाद तखता एदार पर मस्लूप कर भी जाओगे और उस वक्त तक लटकाए जाओगे जब तक कि तुम्हारे जिस्म को चील कवे ननोच डालें यूजार सिफ वा बिनरूस वा क्या खूद तुमने अपना किया हुआ वादा निभाया साथ साल कुजर गए बानवी मौतरम मेरा ख्याल है कि फर्मर रवा आमून होतर के ख्वाब के ताबिर का हल जानता हूँ अगर आपकी अजासत हो तुम मौबरान आज चके हैं अब तुम्हारी ताबिर की जरुवत नहीं तुरूद बद फर्मार मारे मिर्स्र उताफन आमून भोतब वे मिर्स्र के नामी गरामी ताबिर बताने वाले हैं मैं जनाब फर्मार रवा से दर्खास करता हूँ कि वो अपना खाब बियान करे ताकि इन लोगों की सलाईयतों का बजाते खुद मुशायदा फर्माएं मैंने खाब देखा कि साथ मोटी तासा गाएं दलिया नील से नमुदार हुई और साहिल पर जबने में मशुदार हुई पिर नील खुछ को गया और साथ लागर गाएं जमीन से नमुदार हुई और फिर इन कमजोर लागर गायों ने उन मोटी और फर्मा गायों को खा लिया अगर जनाब फर्मा रवाल जाज़त देड़ों ये लोग एक दूसरे से मश्वरा करने है जरूर करें जितना चाहें मश्वरा करें क्यों है फिल्हाल तो हमारे समझ में कुछ नहीं आरा कहते हूं ये खाबी परशाए हाँ क्योंगे जनाब आम मुन हुटर कफाग में ये तो मुट जनाब आम मुन हुटर कफाग जनाब आम मुन हुटर कफाग एक नाकाबने निधे ही वादlife व कोmarkt है, बेमकसद और माश्वार की तापड़ की ताविर बόद मुश्खल है। यूं व्यूं क्यों नहीं कहते हैं कि आप लोग मिरे साथ की ताविर नहीं जाते हैं। हर माकूल आत्मी वासा नहीं समझ सकता है कि ये कोई बामकसद खाल है जनाब एक फर्मारवा जहन के हैं कि हमारे मौबिरान बासलायत और तच्रवेकार हैं मुझे इनकी सलायतों पर कोई शक नहीं मुझे अपने खाल की ताबीर चाहिए और आप लोगों को इसकी सही ताबीर दे नहीं होते खुद पर काबू रखिये जनाब एक फर्मारवा मुझसा आपकी सहत के लिए ठीक नहीं है मैं जनाब एक फर्मारवा से आपके लिए कुछ मुहलत ले सकती हूँ बिला शुबा मेरे खाल की ताबीर जरूर है लेकिन इन में इतनी एहलियत ही नहीं के मेरे खाल की ताबीर जैसे है अब जब के बानूती ने फर्माया आप लोगों को मौलत दी जाती है अलबता मुझे अपने खाल की ताबीर जल दस चाहिए कुछला कुछ तो बता देते हैं कुछ तो कह देते हैं तो अबसकर जहां से तो रिजात दी जाती है चलो चले क्या मुझे इन्हें बता देना चाहिए कि जणाब युजार सिव इस वाब के ताबिर बता सकते हैं लेकिन नहीं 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 इन में से कोई भी इजार सिपका खेरखवा नहीं है पानवी मौतरान ने भी तो बताने नहीं दिया अगर वो अजादत दे देती तो मैं ज़रूर बता देता वो समझी होंगी कि शायद तुम खुआप की ताबीर देना चाहते हो कि वो अजार को क्यों नहीं बताया? किसी को भी बता देते यानी किसको बताता? पुदिफार को जिसने खुद ही युज़ार सिपको जन्दान में दलवा दिया? या फिर आख माहूं को जो उनके खून का पियासा है? बेराल किसी भी तरह फर्मा रवा के युजार सीफ की मौचुद्गी का एसास दिलाओ हाँ मैं ऐसा ही करूंगा साथ साल पहले मुझे एक काम कर लेना चाहिए था साथ साल पहले ही मुझे साबिक फर्मा रवा आमून हुतब सवें से युजार सिम का जिकर कर देना चाहिए था वालों नहीं कैसे बूल गया उन्होंने मुझे यत्ता परस्ति की दावत दी मेरे ख्वाब की क्या जची तुली ताबिर दी उनका वो लुटफ औ करम, वो महरवानी, वो मुहबत उसके जवामे मैंने, मैंने क्या किया लान तो मुझ पर, मैं किस मुझे उनका सामना करूँगा बिन हरुस वाकिए ये गलती नाकाबिल माफी है आखिर तुम कैसे उनके तकादे को फरामुश कर सकते हो इस में शक नहीं कि शेताने मलाउन इस फरामुशी का सबब बना है लेकिन मैं इस गलती का अजाला करूँगा हाँ अजाला करूँगा दूबार आगली रात भी लग रख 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 अजाला कर दोयाँ सब्स्या में जाज बनी रात भी रख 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 प्रफड़ आप आप झाल बासानी समझा जा सकता है कि गंदुम के खोशों वाला खाफ साथ गायों वाले खाफ की मानिक ये साथ फर्वा गाये ही गंदुम की सबसरी बालिया ने और लागरों कमजोर गाये वोई गंदुम की जर्थ पुश पारिया मैंने मतवातिर दो रातें दो खाफ दो मुक्तलिफ शकलों में देखी अब आप लोग मेरे खाफ को एक बेमकसद औ बेमानी खाफ कहकर इतनी असानी से दामन नहीं बचा सकते मुझे अपने खाफ की ताबीर चाहिए अगर नहीं कर सकते तो एतराफ कर लें ताकि फिर मैं आप लोगों के बारे में कुछ सोचू के अगर आज रात मेरे खाफ की ताबीर पेश ना कर सके तो कल आप सब लोगों को बिला शुबा आपका खाफ एक बामकसद खाफ है लेकिन ये लोग ताबीर बताने से कासिर है अगर ताबीर मुंकिन ना भी हो तहकी तो मुंकिन है ये माबद आमून के काहनों और माबदों के खरूर को तोड़ने का बेतरी इन मौका है आप चाहें तो अपने खाफ की ताबीर पाने के लिए इसी तरह मुसर रह सकते हैं मुझे भी इन से ताबीर की कोई उम्मीद नहीं ताब मुसर तामिज दूर करिएाम। मुझे भी पाने कर पाना दोड़ targets बानो अजूर मैं कुछ कहना चाहता हूँ बोलो तुम कहना चाहते हो के आमुन हो तब के खौप की ताबिर का हल जानते हो जी बिल्कुल बानो अजूर बीना रूस तुम दखल अंदाजी मत करो परमारमा के घुश्य को मजीद हावा मत तो इस खाब की ताबिर बहुत मुश्किल है यह हमारे बसकी बात नहीं यानि इसकी ताबिर मुम्किन है नहीं जनाब हमें एक राग की मौलत चाहिए तुम सब मेरे हाटों से मारे जाओगे तुमने माबुट की आप रुखाख में मिला दी जादू गरान और मख बनाने माबजे आमून जनाब फर्मा रवा से एक रात की मौलत चाहिए मौलत का वक्त गुजर चुका सालों बैट कर खाया और आराम किया ताके मुश्किल घड़ी में चारा जूई कर सके मुझे अभी और इसी वक्त अपने खाब की ताबिर चाहिए जनाब फर्मा रहोगा ये मिसर के मशूर मारूफ जादूगर और मौब्र है अगर ने कुछ मौलत दे दी जाए तो यगदी ने लिए कि जी नतीजे पर देजा हमायत मत करें का आएन आजम ये मुठी भर मुफ्त खोरे वो जोंके और दीमक हैं जो महद मिसर की आवाम का खून चूसने और मिसर की जड़ों को खोकला करने में मश्गूल है ये तो तिप्स के उनावारा कुटों से भी बत्तर हैं जो भूंक कर आगा तो कर देते हैं आपको गुसे से परहिस करना चाहिए ये आपकी सिहत के लिए ठीक नहीं है आज या तो ये लोग तावीर बताने के लिए जबान खूलेंगे या फिर ताजियानों की जर्वों से इने भूंकने पर मच्बूर कर दूंगा और याद रखें जनाब आखमों आज किसी को भी मेरे घ्यज़ गजब से आमान नहीं मिल सकेगी लहाज़ इनकी मजीद हमायत ना करें आप से दर्खास्त है कि खुद पर काबू रखें आपकी तबियद ठीक नहीं है इन सब को जिन्दान में डाल दो अब ये उसी वक्त अजाद होंगे जब ये मेरे खाब की ताबीर बेश करेंगे अजाद में अजाद में आपकी ताबू आपकी ताबू आपकी ताबू बाहन हुद झाल जापकी ताबू आपकी ताब कुछ और करूं क्या है अब क्या कहना है मैं इस मुश्किल का हल जानता हूँ लेकिन बताने के जिसारत नहीं कर सकता जनाब वर्मा रुमा नहायद खुसे में है तुम खाब की ताबिर जानते हो नहीं नहीं मैं एक माहिर मुश्किल को जानता हूँ बीनारूस तुम सब कुछ देख रहे हैं अगर कुछ खलत कह दिया तो अपना काम तमाम समझो मुझे यकीन है कि अस मौबिर के पास इस मुश्किल का हल जरूर होगा बान अवसूर में दर्फास करता हूँ कि मुझे भू कुछ कहने के जनत दी जाए ले जाओ बीनारूस विजोड दी जाओ पड़िए इन्हें छोड दीती आली जनाव बीनारूस साफ़े कुछ हर्श करना चाहता है थोड़ दो इन्हें कहो बीनारूस सुन रहा हूँ मैं जनाबे फर्मा रवाय किस मुश्किल का हल जानता हूँ तुम मेरे खाब गिताबीर का हल जानते हो जी आली जनाब कितने शर्म का मकाम है जाएं और जाकर नील में टूब मरें मावद आहून के नामी गिरामी जादुकर और मौबिर बेबस हैं और ऐसे में बिनारूस हमारा साथी इस मुश्किल का हल पेश करें हूँ तो वो कौन है बिनारूस एक इबरानी गुलाम जो फिल वक्त जिन्दान में है एक इबरानी गुलाम गैदी जनाब फर्मा रवा जब मैं और आपो पिस कैद में थे हम दोनों ने खौब देखा तब उसी जवान कैदी ने मेरे खौब के ताबित कैद से रहाई बताई और आपो पिस को तख्ता एदार पर मसलूब के जाने का बताया तौनों ताबित ठीक तीन रोज बाद वकू पसिर हो गई बिनरूस तुम्हें कुछ अंदाजा है कि फर्मा रवा से मजा का क्या नतीजा हो सकता है इत्मेनान रखे मेरे मालिक इत्मेनान रखे ये क्या क्या रहा है बुदिफार बुदिफार ये ठीक कह रहा है मेरे खुदवन मेरा ख्याल है मैं उस जवान को जानता हूँ मेरे खाब की तावीर पेश करने के लिए तुम दो कुछ तक की मौलत नी जा रही है चले जाएं कि मुझे आप से नील की अतराफ में डगने वाले गायों के फदले की सी पू आ रही है चले जाएं मुझे कल तक अपने खाब की तावीर चाहिए सुन लिया वक्त जाया किये बगयर क्या अभी और इसी वक्त हौरन हूप के साथ जिन्दाने जावीरा जाएं और मेरे खाब की तावीर मालूम करें उसकैदी का नाम क्या है उसकैदी का नाम क्या है विजार सीफ लेकिन अबरानी जबान में उसे यसफ कहते है ये नाम मैंने कई सुना है मेरे ख्याल है कि मैंने माज़ी में इस नाम का एक बच्चा जनाब फूतिफार के लिए खेड़ा हूँ जिन्दान जावीरा जल्द चाहिए कर दो शेड़ा जज़ाइ कौन है इस्ती राजगे क्या काम है जनाब के रमिन से कहो आमून हो तब चाहरुम की जानिब से पारन पुआ होरन हूप आया है इंतजार कीजिये जनाब फर्मांदा होरन हूप तश्रीप लाए है दर्वाज़ खोल दो हरकत करो इतनी राजगे कि आजी जनाब फर्मांदा को यहां खेज लाई है पर्मा रवा के हुकम के आगे रात और दिन की कोई हैंगर ने इनारुज आप क्या गलती कर वेटे जो जिन्दान का रुख किया है नहीं हम युजासी से मिलने आए हैं जनाब फर्मा रवा के हुकम से हैं ठीक है जले है नबी खुदा जनाब इजार से पर दुरूद हो तो बड़ी खुदावन का दुरूद हो कुन हो तु यह क्या कर रहे हो यहा क्या कर रहे हो अच्छ कर ठीक हो जब तरसकर यह कैसे बात टीक हैं पुदाएओग कर रहे हुआ समझ नहीं आ रहा था मैं किस तहां आपको सामना कुरू था तुम्हारी शर्मिंदगी बिलावजा है तुम्हें मेरा तकाज़ा फरामोश करना ही था तुम्हारी फरामोशी बगर मस्लियत के नहीं थी यूना सिर्फ मुझे अच्छे दोस भी मिले बलके बराए तज्किया और अबादत बेहतरीन मौका भी बीना रूर्ष खेरी अस्ताथ जिन्दान तावीरा करास्ता कैसे बूल गए यूरासी की आज कैसे आज़ा बताऊंगा बताऊंगा मुझे फर्मा रवाय मिस्र अरी जनाब आमून हुटब में यहां बेजाए एक खौब की ताबिर मालू करने आया तमाम माहिज जादुगरान और मौपिरान दिप्स आमून हुटब के खौब की ताबिर के आगे बेबस हो चुके अगर फर्मा रवाय खौब ना देखते तो शायद अब भी मुझे आव याद ना आते हैं खौब तो बयान करो भी नहरुस फर्मा रवाय ने खौब में देखा के साथ खंजोर लागर गाएं मौटी ताला गाएं को निगल जाती है और गंदों के साथ सब्स खुश है गंदों के साथ बड़ खुशों के तोस्स से खुश खोगा खत्म हो जाते हैं पैसने राद ऐ खालिक यक्ता तावील ये खौब मेरे ही पास है लेकिन आपको इस खौब की तावील नहीं देनी चाहिए जब तक कि आपको इस कैट से निजात ना मिल जाए खुशा बंद मतार ने इसी रोस के लिए मुझे इल्म तावील सिखाया है और ये शिवाई जवामर्दी नहीं कि अदाए की एकार खायर के लिए कोई उज्ड़त या जमाना तलब की जाए तुम फर्मा रवा के पास जाना और कहना साथ साल परवाई ने नेमत के दरबेश है इन साथ सालों में खुब मेहनत سے काश्टकाडी करें और फसल काड़ें और इसमें से थोड़ी मिदार खाने اور काश्टकारी के लिए इसलिए और बाकी मानाइको झखीरा कर लें इसके बाद साथ साल वहत आफज़की साली के दरबेश होंगे जहाएर जमा करदा को कहा तो खुछसाली के जमाने में इस्तमान में लाएं ताकि लोगों को परिशानी का सामय ने करना पड़े भूँ फुदा की कसो में यही ताविर है मुझे यकीन है बड़े बड़े मौक्त जिसको आप ताविर पेश करने में नाकाम रहें जल्द वापस आए जा रहे हो ताके पेहने बुल जाओ भी नगया है नहीं बिल्कुल नहीं मैं आज ही आप लोगों के पाल दुबारा हूँगा जाओ मालहर अपने दोस्तों को खुल मज जाना ज़रूर खुदा ने के दा खुदा ने के दा मैं जल्द वापस आँगा खुदा टुदिय्ट गाओ को हो ये हड़ियां और मोरे ताविर देने से आज़िस हैं ये तुम जैसा काहिन आज़म फरमाए हम मौब्रान अपनी आज़सी और नातवानी का एकराफ करते हमें चन्द दिनों की तैद्रीक से सिर्फ ये मालुम हुआ है कि मिसर के पदीम आईन रवायात में गाए को साल से ताविर किया गया है तो फिर क्या इस से मुश्कित तो हल नहीं होगी मैं और जवान गैजी को जानता हूँ मुझे इस बात का ख़च्छा है कि कई वो आमोन होता कि खाथ की ताविर नगरते क्या सुना नहीं के उसने पहले भी बिनारूत के खाथ की वाज़े और सची तो लिताविर पेश की थी मुझे तो समझ नहीं आती जनाब आंक माहूर ऐसे तो करिए एक नितावी रखाथ बेश की है इन में से एक जज़ा सिर्वी से इसमें कबाह क्या है अमक तुम लोगों के होते हुए गुलाम के मद्द मुकाबल आमोन की शिकस्त कोई बुलाई नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं बिल्कुल है बिल्कुल है उस जवान का नाम जुजासीद है और वो एक यप्ता परस्त है उसकी काम्याबी आमोन की शिकस्त सुमार होगी त्यूकि वो आमोन पर इतकाद नहीं रखता विनरूस तावीर खाब लाए हो या नहीं जनाब मैंने पहले ही अर्स किया था ना कि वो एक बड़े पाए के मौपिर है फूब तो बताओ इजासिक ने बताया कि साथ मोटी गाएं और साथ सब्स खोशे साथ साल फरावानिय नहमत की दलील है और साथ लागर गाएं और साथ खोशे जर्दो खुश्क साथ साल कहत खुश्क साली के अलामत है आफरीं यही है यही ताबीर मेरे खाथ से बेतरीन मताबिक अदर रखती है यकीन यही है मैं उस इबरानी खुलाम की हर कही हुई बात पर इमान रखता हूँ आप से जानते हैं? हाँ मैं उसके बारे में काफी कुछ जानता हूँ बीन अरूस क्या उस गैदी ने तुम्हें कहत से बजाओ का कोई हल नहीं बताया? क्यों नहीं जानता हूँ उन्होंने कहा है कि फरावानी रहमत के साथ सालों में खुब महनत से कास्कारी करें और जखीरा करें ताकि कहत और खुशक्साली के साथ सालों में उस से इस्तिफादा किया जा सके ये राले हल तो नहायत मुनासिब है लेकिन गंदुम तो साथ साल तक महफूस नहीं रह से तो फिर जखीरा कैसे मुम्किन है? मुम्किन है वो कैदी इसका हल भी जानता हो यकीनन ऐसा ही है मैं उसे वरानी गुलाम से मिलना चाहूँगा उससे फिल वहाँ हाजिर किया जाए इस तावीर खाव और इसके तदार्ण को फिलहाल मौमी रखिए ताके देखे काईनान माबद क्या करते हैं बिला शुबाग इतनी तकीक और हकीमाना तावीर आखमा हूँ और काईनान माबद के वजूद पर एक कारी जर्प साबित होगी यकिनन तो फर्मारवा के खाथ की तावीर पेश करने में नाकाम नहीं होंगे आखमा हूँ का शिकस्त हुर्दा और तैगीर शुदा चहरा काबिले दीरू मेरे से नहीं हो रहा वेट नेक्स पार्ट के लिए पार्ट 25 के लिए बिल्कुल वेट नहीं हो रहा मुझे वो देखना है जब हदरत यूसूफ आले सलाम इंके आग आएंगे आमून के आगे आएंगे ये फेस फेस बात करेंगे वो चीज़ देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ मैं और ये पूरा जो एपिसोड है ये आमून के खौप के ओपर ही था वो स्टार्ट भी वहीं से हुआ इतरा से कि उन्होंने खौप देखा कि चैसे साथ कमजोर गाएं, साथ मोटी गाएं को खा रही है नील का पानी सारा खतम हो गया गंधूम की खे देखे तो कोई भी इसकी ताबीर नहीं कर पा रहा था तो हज़रत यूसुफ ने इसकी ताबीर कर दी तो अभी ये उन्से मिलना चाते हैं तो अब हज़रत यूसु मैं पूरी तुम स्पेशलिस्ट हो तुम इतने पैसे लेते हो ये करते हो तुम बताओगे इसकी क्या है और वो बताने पारे तो बहुत ही इंट्रस्टिंग सीरीज अभी बहुत ही इंट्रस्टिंग मोड पर आगी वाके में तो मिलते हैं आपसे एपिसोड 25 में हम अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करना शेर करना कमेंट करना और सस्क्राइब भी करी देना तो मिलते हैं आपसे एपिसोड 25 में तब तक के लिए अलाफिस